बिस्मिल्लायर्मान ररहीम असलाम लेकम डियर स्टूड़ा एंड विवर्स आप एक रामे स्वेदर साजित के साथ उम्मिद करता हूँ आप तमाम लोग खेरियस से होंगे आज का मारा क्वेस्चन है काल्कुलेट दी वेरियंस एंड स्टंडर्ड डिवियेशन हमारे पास अन्गूर्प डेटे का क्वेस्चन गिवन है वेरियंस को फाइंड करेंगे और स्टंडर्ड डिवियेशन को फाइंड करेंगे अल्टरनेटिव फार्मूला या मैथिड की मदस्ते और एक्स की वेल्यूस गिवन है अब हम वेरियंस का फार्मूला लिखते है वेरियंस इस इकल टू समीशन एक्स का सुकेर बटे एन मैनिस समीशन एक्स बटे एन होल का मुरब्ब्ब यह हमारे पस एक्स की वेल्यूस गिवन है फार्मूले की तरफ चलते है एक्स का सुकेर बटे एन एन का मतलब होता है नमबर आफ वेल्यूस यहाँ पर लिखते है एन इस इकल टू वेल्यूस कौन करते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and हमारे पास 9 है, X का सुकेयर, अब हम क्या करते हैं, X का सुकेयर लेते हैं, जैसा के फार्मूले से जहर है, X का सुकेयर, 45 का सुकेयर लेते हैं, 2025 आता है, 32 का सुकेयर लेते हैं, 1024 आता है, 37 का सुकेल लेते हैं 1399 आता है 46 का सुकेल लेते है 21 16 आता है 39 का सुकेल लेते है 1521 आता है 36 का सुकेल लेते है 1296 आता है 41 का स्क्यےर लेते हैं 1681 आता है 48 का स्क्येर लेते हैं 2304 आता है 36 का स्क्येर लेते हैं 12002 चानवे आता है देखें, summation x का square, अब हम क्या करते हैं, x के square की जितनी भी values हैं, उनको sum up करते हैं, summation का मतलब होता है, sum up करना, summation x का square is equal to, इन तमाम values को जमा करते हैं, 14,632 आता है, अब हम इन तमाम values को formula के अंदर put करते हैं, variance is equal to, summation x का square, उसके जगा, उसके value को put करते हैं, जो हम लोग ने total की है, वो हमारे पासे 14,632, जो हमारे पास 9 है, मैनिस, आगे फार्मूले की तरफ जलते हैं, मैनिस, summation x, बटे n whole का square, देकि यहां पे देखें, summation x, summation x का मतलब यह होता है, x की value को sum up करेंगे, summation x is equal to, इन तमाम values को जम्मा करते हैं, जो 360 आता है, अब हम क्या करते हैं, summation x की जगा 360 को put करते हैं, summation x की जगा 360 को put करते हैं, 360, बटे n की जगा 9 को put करते हैं, whole का square, various is equal to, 14,632 को 9 पे divide करते हैं, 16, 25.78 आता है, 360 को minus, 360 को 9 पे divide करते हैं, 40 आता है, 40 का square, variance is equal to, 1625.78 minus, 40 का square लेते हैं, तो हमारे पास आता है, 1600, variance is equal to, 1625.78 में से, 1600 को less करते हैं, तो 25.78 आता है, marks, यह हमारे पास variance का answer है, अब हम क्या करते हैं, standard deviation का formula लिखते हैं, यहां पे लिखते हैं, standard deviation is equal to, submission x का square, बटे n, minus, submission x, बटे n, का, मुरब्बा, whole का, जज़र, standard deviation is equal to, submission x की square की जगा, उसकी value को put करते हैं, जो हमारे पास है, 14,632, 14,632, बटे n, n की जगा, 9 को put करते हैं, minus, submission x, x की जगा, 360 को put करते हैं, 360, n की जगा, 9 को put करते हैं, 9 का मुरब्बा, यानि, whole का मुरब्बा, और whole का जज़र, standard deviation is equal to, 14,632 को 9 पर, डिवाइड करते हैं, तो हमारे पास आता है, 1625.78, minus, 369 को नो पर, डिवाइड करते हैं, तो 40 आता है, यानि, 40 का square, whole का, जज़र, standard deviation is equal to, 1625.78, minus, 40 का square लेते हैं, 1600 का जज़र, standard deviation is equal to, 1625.78 में से, 16, यानि, 1600 को लेस करते हैं, तो हमारे पास आता है, 25.78 का जज़र, standard deviation is equal to, 25.78 का जज़र लेते हैं, 5.08 marks, यह हमारे पास standard deviation का answer है, वीवर्द में उमीद करता हूँ, यह lecture आप लोगों को असानी से समिझा आ जाएगा, और आप लोगों को से request है, कैनली मेरे चैनल को सब्क्राइब कीज़ेगा, बेल आई को लाजी प्रेस कीज़ेगा, ताकि आप लोगों को हर ने आने वाजी वीडियो का notification मिल जाए, काल इंशाला नेक्स टॉपिक करेंगे,